नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम RRB NTPC के मॉडल पेपर नंबर 18 को सॉल्व करेंगे। और दोस्तों कुछ लोगों की शिकायत आ रही है कि सर आप जो वीडियो बनाते हैं उसकी पीडीएफ प्रोवाइड नहीं करवा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप कम से कम एक सप्ताह का वेट करें। मैं एक सप्ताह के बाद जितने भी मैंने RRB NTPC के वीडियो बनाए हैं सभी की मैं पीडीएफ एक साथ दे दूंगा, ठीक है, और बिल्कुल फ्री दूंगा। और उसके साथ में मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं जैसे कि सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, Current Affairs, सबकी आपको वीडियो मिल जाएंगी फ्री में। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, तो आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं। नंबर पहला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना द्वारा हिम विजय अभ्यास 2019 कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों जितने भी क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लाया हूँ, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर जरूर लगाएं कमेंट बॉक्स में, और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर शेयर करें कि आप 30 में से कितने क्वेश्चन का सही आंसर दे पाते हैं। तो हिम विजय अभ्यास 2019 का आयोजन किया गया है अरुणाचल प्रदेश में, यानी किस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए मैं आपको बता दूं कि जो हिम विजय भारतीय सेना का अभ्यास है अब तक का सबसे बड़ा पहाड़ी युद्ध अभ्यास है, ठीक है। यह अभ्यास कठिन इलाकों में सैनिकों की गतिशीलता एवं संचार का परीक्षण करने के लिए किया जाता है। कहाँ पर आयोजित हुआ है? अरुणाचल प्रदेश में आयोजित हुआ है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माँ और शिशु के बीच में गले लगना या फिर चूमने से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो देखिए जो माँ और बेटे का प्रेम होता है इसमें जो हार्मोन स्रावित होता है उसको हम बोलते हैं ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। और देखिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स को ही हम हार्मोन ऑफ लव कहते हैं, ठीक है, हार्मोन ऑफ लव कहते हैं ऑक्सीटोसिन हार्मोन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा जीव है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? तो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है लाइकेन, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। सबसे पहले तो आप जानें कि लाइकेन कहाँ पाया जाता है। तो जो लाइकेन है वृक्षों की पत्तियों में, छालों में, पुरानी दीवारों में, चट्टानों में, मिट्टियों में आदि जगह पाया जाता है, ठीक है। अब ये वायु प्रदूषण को मॉनिटर कैसे करता है? तो देखिए जो लाइकेन होता है उसको जीवित रहने के लिए स्वच्छ हवा की ज़रूरत होती है, ठीक है। लाइकेन जो रहता है प्रदूषण को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। वैज्ञानिक लाइकेन की मदद से किसी भी क्षेत्र में वायु प्रदूषण का निर्धारण करते हैं, और अगर कहीं पर लाइकेन वायु प्रदूषण के कारण मर जाता है तो वैज्ञानिक यह मान लेते हैं कि यहाँ पर वायु प्रदूषण बढ़ गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से लाइकेन वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह है रंगीला के नाम से जाना जाता था? आपको बताना है। तो देखिए जो मोहम्मद शाह है इसको रंगीला के नाम से जाना जाता था, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि जो मुगल शाह है ये बारहवां मुगल शासक है। इसका शासनकाल की यदि हम बात करें तो 1719 से सत्रह सौ उनचास तक इसका शासनकाल रहा है। और ये जो है सुंदर युवतियों के प्रति अत्यधिक रुझान रखता था, ठीक है, इसलिए इसको रंगीला के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य क्या था? आपको बताना है। तो देखिए जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है इसका मूल उद्देश्य था गरीबी हटाओ, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। देखिए इसी योजना में पहली बार गरीबी तथा बेरोजगारी पर ध्यान दिया गया। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि गरीबी तथा बेरोजगारी पर पहली बार किस पंचवर्षीय योजना में ध्यान दिया गया, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी के छात्रों ने आई इन द स्काई नामक नई सर्विस विकसित की है? आपको बताना है। तो देखिए आई इन द स्काई नामक जो सर्विस है ये विकसित की है मद्रास आईआईटी के छात्रों ने, यानी कि बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये आई इन द स्काई नामक सर्विस है क्या? तो ये जो सर्विस है एक आर्टिफिशियल सर्विस है, इसके माध्यम से आपदा प्रभावित क्षेत्रों की रियल टाइम लोकेशन का पता किया जा सकेगा। तो किसने विकसित की है? आईआईटी के मद्रास के छात्रों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारकुंडे समिति का गठन किस उद्देश्य से किया गया था? तो देखिए जो तारकुंडे समिति है इसका गठन किया गया था चुनाव में सुधार करने के उद्देश्य से, यानी कि ए ऑप्शन सही है। अच्छा, इस समिति का गठन किया कब गया था और किसने किया था? तो इसका जो गठन है वो किया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में, ठीक है। और किसने किया था? तो ये किया था जयप्रकाश नारायण ने, ठीक है। तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पंद्रहवां जिम्नास्टिक खिताब किसने जीता है? तो पंद्रहवां जिम्नास्टिक खिताब जीता है सिमोन वाइल्स ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और ये सिमोन वाइल्स कहाँ की हैं? तो ये अमेरिका की निवासी हैं, ठीक है। और पूछा जाए कि पंद्रहवां जिम्नास्टिक है इनका आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो इनका आयोजन जर्मनी में हुआ है, ठीक है। तो आप इसको भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केमिस्ट्री का नोबेल 2019 कितने वैज्ञानिकों को मिला है? तो केमिस्ट्री का नोबेल 2019 जो है वो तीन वैज्ञानिकों को मिला है, यानी कि सी ऑप्शन सही है। वो तीन वैज्ञानिक कौन कौन से हैं? तो देखिए लिथियम आयन बैटरी के विकास के लिए तीन वैज्ञानिकों को मिला है, ठीक है। किसके विकास के लिए? लिथियम आयन बैटरी के विकास के लिए मिला है, तीन वैज्ञानिकों को मिला है। वो वैज्ञानिक हैं जॉन बी गुडइनफ कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं। स्टैनली विटिंघम ये कहाँ के हैं? ये ब्रिटेन के हैं। और अकीरा योशिनो तो ये कहाँ की हैं? ये जापान की हैं। तो इन तीन लोगों को मिला है केमिस्ट्री का नोबेल, ठीक है, लिथियम आयन बैटरी के विकास के लिए। तो आपको ये नाम याद रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित एसआई मात्रकों में कौन सुमेलित नहीं है? एसआई मात्रकों में तो देखिए एक एक करके देख लेते हैं। कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है, सही है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, सही है। द्रव्यमान का किलोग्राम होता है, ये भी बिल्कुल सही है। दाब का डाइन लिखा है, दाब का डाइन नहीं होता है, दाब का एसआई मात्रक है ये होता है पास्कल, ठीक है। दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है। और जो डाइन है ये क्या है? तो ये सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक है, बल का मात्रक है, लेकिन कौन सी पद्धति में है? सीजीएस पद्धति में, ठीक है। तो आपको ये सभी याद रखना है, लगभग चार पांच फैक्ट हैं, ये पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने वीर कुटुंब रैली का आयोजन कहाँ पर किया है? तो भारतीय सेना ने वीर कुटुंब रैली का आयोजन किया है जम्मू कश्मीर में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बच्चों की पिटाई पर प्रतिबंध लगाने वाला पूरे संसार का पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है स्कॉटलैंड, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। देखिए स्कॉटलैंड में अब अगर कोई पेरेंट्स अपने बच्चों की पिटाई लगाता है तो यह क्या इलीगल माना जाएगा और पूरे संसार का पहला देश बना है स्कॉटलैंड, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? आपको बताना है। तो एक एक करके देख लेते हैं। बेसिक जो है कंप्यूटर की भाषा है, सी प्लस प्लस कंप्यूटर की भाषा है, जावा कंप्यूटर की भाषा है, लेकिन जो पेंट ब्रश है ये कंप्यूटर की भाषा नहीं है और हमें नहीं बताना था, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पेंट ब्रश क्या है? तो यह एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है, जिसमें आप पेंटिंग बनाते हैं। तो पेंट ब्रश क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। बाकी की जो तीन है ये कंप्यूटर की लैंग्वेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक कौन कहलाते हैं? तो देखिए भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक कहलाते हैं विजय पांडुरंग भाटकर, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इन्होंने परम सीरीज के सभी सुपर कंप्यूटर का आर्किटेक्चर तैयार किया है, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई कौन सी है? तो ओजोन परत की मोटाई जो है वो डॉप्सन से मापी जाती है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। देखिए पूछा जाता है कि ओजोन परत की खोज किसने की, तो ओजोन परत की जो खोज है वो 1913 में फ्रांस के दो वैज्ञानिक थे जिनका नाम था फैब्री चार्ल्स और हेनरी बुसन। इन दो वैज्ञानिकों ने जो है ओजोन परत की खोज की। और पूछा जाता है कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व ओजोन दिवस जो है वो 16 सितंबर को मनाया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश का पहला ई कचरा क्लिनिक कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो देश का पहला ई कचरा क्लिनिक स्थापित किया जाएगा मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। देखिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और भोपाल नगर निगम दोनों मिलकर ई कचरा क्लिनिक खोलेंगे, ठीक है। ई कचरा क्या होता है? तो देखिए जैसे मोबाइल होते हैं पुराने, टीवी, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सामान होते हैं पुराने, ठीक है, इनको ई कचरा बोलते हैं। इनको कलेक्ट किया जाएगा, ठीक है, और बाद में इनका रिसाइकल भी किया जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से माना जाता है? तो लिखित संविधान का प्रारंभ माना जाता है अमेरिका से, यानी कि डी ऑप्शन सही है। और देखिए यदि पूछा जाए कि सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है, तो सबसे बड़ा लिखित संविधान है भारत का, ठीक है, लेकिन लिखित संविधान का प्रारंभ माना जाता है अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्टिस विनोद कुमार शर्मा किस राज्य के लोकपाल हैं? तो देखिए जो जस्टिस विनोद कुमार शर्मा हैं ये पंजाब के लोकपाल हैं, यानी कि ए ऑप्शन सही है। और देखिए बात हुई है पंजाब की, तो पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। वर्तमान में पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल कौन है वर्तमान में? तो वीपी सिंह बदनौर वर्तमान में राज्यपाल हैं पंजाब के। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवें इस्लामिक शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है सऊदी अरब में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, सऊदी अरब में किया गया है। सऊदी अरब की राजधानी आपको याद रखना है, तो सऊदी अरब की राजधानी है रियाद। यदि पूछा जाए कि मुद्रा क्या है तो इसकी मुद्रा होती है सऊदी रियाल, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, सऊदी रियाल यहाँ की मुद्रा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली कीट भक्षी मछली कौन सी है? तो देखिए वो मछली है गैम्बूसिया मछली, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो गैम्बूसिया मछली है इसको तालाबों, कुओं आदि जगह में छोड़ दिया जाता है और ये जो मछली है इसका खाने का प्रमुख काम होता है मच्छरों के अंडे और लार्वा, ठीक है, जिससे मच्छरों का प्रकोप जो है वो कम हो जाता है। ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 में भारतीय करेंसी को स्वीकार करने वाला विश्व का पहला एयरपोर्ट कौन बन गया है? तो इंडियन करेंसी को स्वीकार करने वाला विश्व का पहला एयरपोर्ट बन गया है दुबई एयरपोर्ट, यानी कि ए ऑप्शन सही है। अब यहाँ पर यदि आप किसी भी वस्तुओं को खरीदते हैं तो वहाँ पर जो इंडियन करेंसी है उसको स्वीकार किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रति 2019 संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में संपन्न हुआ है? तो ये हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच में संपन्न, यानी कि बी ऑप्शन सही है। देखिए बांग्लादेश में हुआ है, तो बांग्लादेश की राजधानी कई बार परीक्षा में पूछी जाती है, क्या है? ढाका है। बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो क्या है? टका है। और अभी वर्तमान में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री कौन है? तो शेख हसीना वर्तमान में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड संबंधित है। जो नाबार्ड है वो किससे संबंधित है? तो देखिए ये संबंधित है राष्ट्रीय कृषि बैंक तथा ग्रामीण विकास, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। देखिए मैं आपको सही से समझा देता हूँ, जो नाबार्ड है ये भारत की एक बैंक है, ठीक है, और इसका फुल फॉर्म परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है। तो इसका जो फुल फॉर्म है वो है National Bank for Agriculture and Rural Development, ठीक है। यदि हम बात करें हिंदी में तो राष्ट्रीय कृषि बैंक तथा ग्रामीण विकास, जो कि पूछा गया था, ठीक है, राष्ट्रीय कृषि बैंक तथा ग्रामीण विकास हिंदी में इसका नाम है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 12 जुलाई 1982 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुंबई में इसका मुख्यालय है, ठीक है। तो नाबार्ड से कोई भी फैक्ट पूछा जाए परीक्षा में आप, आप हल कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक शहर एक पेड़ योजना की शुरुआत की है? आपको बताना है। तो एक शहर एक पेड़ योजना की शुरुआत की है मेघालय राज्य ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और देखिए जो योजना है एक पेड़ एक शहर, इस योजना के तहत 15 लाख पेड़ लगाए भी गए हैं, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पसीने का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए जो पसीना है इसका प्रमुख कार्य होता है शरीर का ताप नियंत्रण रखना, ये कई बार पूछा जाता है, तो आप इसे याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम मेमोरी साइज को चुनिए। तो आपको बताना है कि न्यूनतम मेमोरी साइज कौन सी है। तो देखिए सबसे छोटी जो साइज है इनमें से वो है किलोबाइट, ठीक है। दस सौ चौबीस का आंकड़ा चलता है, दस सौ चौबीस किलोबाइट में एक मेगाबाइट होता है, ठीक है। और दस सौ चौबीस मेगाबाइट में होता है एक गीगाहाइट, ठीक है। और दस सौ चौबीस गीगाहाइट में होता है एक टेराबाइट, ठीक है। तो ये चारों आंकड़े हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो जो सबरीमाला मंदिर है ये केरल में स्थित है, यानी कि सी ऑप्शन सही है। सबरीमाला मंदिर जो है इसमें औरतों का प्रवेश वर्जित है। सुप्रीम कोर्ट ने औरतों के पक्ष में फैसला सुनाया है, लेकिन आज भी इस मंदिर में औरतों को प्रवेश नहीं करने दिया जाता। ये मंदिर आए दिन चर्चाओं में रहता है, इसलिए क्वेश्चन बन सकता है कहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेव ग्रीन स्टे क्लीन योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो ये की है पश्चिम बंगाल राज्य ने, यानी कि सी ऑप्शन सही है। और देखिए जो योजना है सेव ग्रीन स्टे क्लीन, इस योजना के अंतर्गत पश्चिम बंगाल सरकार जो है एक लाख पेड़ लगाने का फैसला लिया है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने वाई एस आर वाहन मित्र योजना की शुरुआत की है? तो ये की है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने, यानी कि सी ऑप्शन सही है। देखिए इस योजना के तहत स्वरोजगार में कार्यरत जितने भी ऑटो, कैब या फिर कार के ड्राइवर हैं, इनको दस हजार रुपये वार्षिक भत्ता आंध्र प्रदेश सरकार की तरफ से दिया जाएगा, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए जो सिर है इसमें कुल हड्डियों की संख्या होती है ट्वेंटी नाइन, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। देखिए सिर में तो होती हैं ट्वेंटी नाइन, लेकिन सिर में भी डिवाइडेशन पूछा जाता है। पूछ लिया जाए कि माथे में कितनी होती है तो आठ होती हैं, चेहरे पर कितनी होती है चौदह होती हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। Number of bone in head कितनी होती है ट्वेंटी नाइन, और ट्वेंटी नाइन का भी यहाँ पर पार्टीशन मैंने लिख दिया है। अब नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? ठीक है, आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके लिए जो पीडीएफ हैं, सभी वीडियो की पीडीएफ हैं, वो आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर दी जाएंगी, बस कुछ दिन का आप वेट करें, ठीक है दोस्तों। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाएं, और इसी प्रकार की यदि आप वीडियो चाहते हैं रोज़ लगातार तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दबा दबाएं बेल आइकन। और अभी स्क्रीन पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे, उनको भी वॉच कर लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।